नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका study iq में। हाल ही में हम लोगों ने बात की थी एक Bombay High Court के verdict की, अगर आपको याद होगा, which was connected to sexual assault. और आज हमारा डिस्कशन फिर से Bombay High Court के verdict से जुड़ा होगा, फिर से sexual assault के डेफिनेशन से जुड़ा होगा। और हाल ही में एक और verdict आया है nagpur bench के सेम जज से। उन्होंने कहा है opening pant zip and holding a child's hand does not amount to sexual assault. तो हम लोग इस केस के बारे में डिस्कशन लेंगे और ऑब्वियसली एक एंड में हम लोग POCSO की इफेक्टिवनेस के बारे में भी बात करेंगे। So let's begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। आप मुझे इन आईडीज पे फॉलो कर सकते हैं जो यहाँ पे दी हुई है। studyIQ का स्मार्ट कोर्स है, आपको अगर इसकी जानकारी चाहिए तो डाउनलोड कीजिएगा app from Google Play Store. चलिए खबर के बारे में बता देता हूँ कि हाल ही में Bombay High Court ने फिर से एक सिमिलर काइंड ऑफ जजमेंट दिया है sexual assault को लेकर। हम लोगों ने इस पर्टिकुलर वीडियो में, अगर आपको याद होगा, हम लोगों ने डिस्कस किया था कि no skin to skin touch हो तो नो sexual assault करके कहा था Bombay High Court की एक verdict ने। nagpur bench था वो, Bombay High Court के जो अंडर आता है, वहां पे जस्टिस पुष्पा वी गनेडीवाला सेम जजमेंट था वो भी। उन्होंने अर्लियर इंटरप्रेट किया था कि sexual assault नहीं होगा अगर skin to skin contact होगा। इस पर्टिकुलर केस में हम लोगों ने बात की थी जहां पे उन्होंने कहा था कि ग्रोपिंग, यानी कि कपड़ों के ऊपर से जिस कल्प्रिट ने प्रेस किया था ब्रेस्ट एक बच्ची के, उनको उन्होंने कहा कि this does not amount to sexual assault और आईपीसी सेक्शन 354 में उनको चार्ज किया था। और इस बार कुछ ऐसा ही हुआ है। चलिए देखते हैं इस केस की डिटेल्स और फिर से हम लोग कनेक्ट करेंगे उसी डिस्कशन के साथ जो हम लोगों ने किया था। देखिए, अगर हम लोग बात करें इस पर्टिकुलर केस की, इस केस में जो विक्टिम है वो और भी छोटी है। पिछले केस में हम लोगों ने देखा था कि 12 साल की विक्टिम थी, इस केस में विक्टिम है केवल 5 साल की लड़की। और यहाँ पे कल्प्रिट, मैंने कल्प्रिट क्यों लिखा है, क्योंकि एक्यूज थे, सेशंस कोर्ट ने इनको सजा भी दी थी, already it has been proved. तो जो लिबनिस नाम के जो कल्प्रिट थे उनके ऊपर एक्यूजेशन ये लगाया गया था कि उन्होंने ट्रेसपास किया है एक महिला के घर में और वहां पे उनकी 5 साल की बेटी, I am repeating, 5 साल की बेटी के साथ छेड़खानी की थी। केस रिलेट्स टू फरवरी 2018। और जो इस 5 साल की बच्ची की मां है उन्होंने ये एलेज किया कि उन्होंने लिबनिस जो अक्यूज्ड है उनको देखा कि वो उनके घर में है, उन्होंने उनकी बेटी का हाथ पकड़ा हुआ है और वो उनकी बेटी को एक रूम में लेके जाने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा महिला ने यह भी कहा कि जब उनसी, उनकी बेटी से उन्होंने पूछा तो उनकी बेटी ने उनको बताया कि जो एक्यूज्ड है लिबनिस, उन्होंने खुद को एक्सपोज किया, यानी कि उन्होंने अपने कपड़े उतारे उस बच्ची के सामने और उस बच्ची को कहा बेड पे आने के लिए, उनके साथ सोने के लिए, राइट। इसके अलावा उस महिला ने यह भी एलेज किया कि उन्होंने नोटिस की कि पैंट की जिप खुली हुई थी लिबनिस की, तो उन्होंने POCSO के अंडर केस फाइल किया। केस में क्या हुआ, फरवरी 2018 के बाद जो केस चला वहां पे लिबनिस को इवेंचुअली सेशंस कोर्ट ने गिल्टी करार दिया। अक्टूबर 2020 में डिसीजन आया, उनको चार्ज किया गया आईपीसी सेक्शन 354 ए के under sexual harassment, IPC section 448 A के अंडर हाउस ट्रेसपासिंग और POCSO act के अंडर भी, prevention of children from sexual offences act 2012 में जो पास होता उसके सेक्शन 8 जिसके बारे में हमने बात की थी, sexual assault डिफाइन होने के बाद सेक्शन 7 में, सेक्शन 8 में सजा है कम से कम 3 साल, सेक्शन 10 में है एग्रावेटेड sexual assault, सेक्शन 12 में है सेक्सुअल हरासमेंट। तो इन तीनों के अंडर उन्हें चार्ज किया गया और इवेंचुअली उनको सजा दी गई 5 years rigorous imprisonment along with 25,000 rupees fine. So this was the decision of the sessions court. ये अपील हुआ हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में क्या हुआ? हाई कोर्ट में इस अपील के ऊपर Bombay High Court की बेंच ने कहा act of holding hand and just simply the zip being open, it does not amount to sexual assault. उन्होंने कहा कि in the opinion of the court it does not fit the definition of sexual assault under the POCSO act 2012। In fact justice Pushpa Ganediwala ने जो एक्यूज थे लिबनिस, उनको फ्री कर दिया क्योंकि वो ऑलरेडी 5 महीनों से जेल में थे, 5 महीनों की प्रिजन उन्होंने कंप्लीट की थी, उनको उन्होंने सेट फ्री कर दिया है at the imprisonment of 5 months. तो इस पर्टिकुलर डिसीजन के बाद फिर से वही बात जरूर छिड़ जाती है। अगर हम लोग बात करें POCSO की, सवाल ये उठ जाता है कि POCSO इफेक्टिव है क्या? इसके ऊपर 2012 से ही चर्चा चल रही है कि has prevention of children from sexual offences act been successful. मैंने आपको डिस्कशन में बताया था कि कितनी सक्सेस रेट है, कितनी कन्विक्शन रेट है, 22%। और हम लोगों ने इसका रीजन देखा था, जो national law university of India की स्टडी थी उसमें उन्होंने कहा था कि जो मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग होती है इस पर्टिकुलर एक्ट में मिनिमम 3 साल की रिगरस इंप्रिजनमेंट है, तो इसको जजेस फ्रेटर्निटी थोड़ा सा ज्यादा मानती है और इस साइकी की वजह से वो काफी रिलक्टेंट होते हैं कि वो एक्यूज को सजा दे और उनको बरी कर देते हैं। और इस केस में वही हुआ, ऑल्दो 5 मंथ्स की इंप्रिजनमेंट उन्होंने पूरी की थी, इसलिए उनको सेट फ्री किया गया। तो फिर से डिस्कशन वही होता है कि मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग डिटरेंट है या नहीं। इसके अलावा एक और भी बहुत जरूरी इशू होता है कि POCSO रियली इफेक्टिव है कि नहीं। अगर इफेक्टिव नहीं है तो क्या इसकी प्रॉब्लम से, अगर जुडिशरी से जुड़ी हुई कोई प्रॉब्लम है तो उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की जानी चाहिए, because very very important act for protection of children from sexual offences. That's it from my side on this part of discussion. It was just an update video. Thank you for watching. Jai Hind.